Good morning my dear friends, welcome back to my channel. आज देखिए फ्रेंड्स, मेरे गार्डन में कितना खूबसूरत आलामंडा वाइन के फ्लावर खिले हैं और इसकी कलियां देखिए कितनी खूबसूरत होती है और काफ़ी बिग साइज़ की होती है। अलामंडा वाइन में आपको बहुत सारे कलर्स अवेलेबल हो जाएंगे। ख़ास तौर पे इस समय रेनी सीजन में नर्सरी में बहुत अच्छे अच्छे कलर्स मिलते हैं, तो ज़रूर जाइए आप नर्सरी और ये प्लांट ज़रूर लेकर आइए। तो जैसा कि कई लोगों ने मेरे वीडियो में कहा था कि मैं जो मिट्टी के पॉट मैंने मंगाए हैं वो कहाँ से मंगाए हैं और कितने के लिए हैं, तो आज उसी टॉपिक पर मैंने वीडियो बनाया है फ्रेंड्स। और कुछ नए गमले मैंने और भी परचेज़ किए हैं, वो भी आगे मैं दिखाऊंगी कि कौन-कौन से गमले मैंने ऑनलाइन मंगाए हैं। तो उससे पहले ये मेरा प्लांट देखिए, काफ़ी खूबसूरत प्लांट है और इसे आप जो है ज़रूर इस समय नर्सरी से लाएं। मैं भी सोच रही हूँ एक और कलर आता है, पीच कलर जैसा दिखता है, वो कलर का मैं प्लांट लेकर आऊँगी। दो तीन नर्सरी में मैंने देखा है लेकिन मुझे नहीं मिल पाया है। और ये कटिंग से बहुत ही आसानी से लग जाता है अलामंडा वाइन। और इसके फ्लावर तो देखिए कितने खूबसूरत और कितने बिग साइज़ के होते हैं। इसे कटिंग से आप बहुत ही आसानी से रेनी सीजन में लगा सकते हैं। और मेरा भी प्लांट काफ़ी अच्छे से अभी इस समय फ्लावरिंग कर रहा है। तो चलिए मेरे पॉट दिखाती हूँ आप लोगों को। तो फ्रेंड्स, मैंने हैंगिंग बास्केट लगाए हैं और अभी देखिए शाम हो गई है, अंधेरा हो गया है। मैंने ये फ्लिपकार्ट से मंगाया है और वो भी दिखाऊंगी कि मैंने कितने का इसे मंगाया है। हैंगिंग बास्केट बहुत दिनों से सोच रही थी कि कुछ हैंगिंग बास्केट लूँगी, क्योंकि मेरा जो टेरिस है और जहाँ पर खिड़की है वहाँ पर मैंने कुछ हैंगिंग बास्केट लटकाए हैं और ये वाले हैंगिंग बास्केट मैं बहुत दिन से सोच रही थी कि मैं भी मंगाऊंगी। तो इस तरह के बहुत ही खूबसूरत कलरफुल हैंगिंग बास्केट मैंने मंगाए हैं, काफ़ी अच्छा लग रहा है मुझे भी। और इसमें जो है हैंगिंग बास्केट में मैं जो है हल्की मिट्टी का इस्तेमाल करूंगी। तो मैं इसमें कोकोपीट तो मैं ज़्यादातर आजकल इस्तेमाल नहीं करती अपने गार्डन में, राइस हस्क का इस्तेमाल ज़्यादा करती हूँ, धान की भूसी का। तो हमेशा हैंगिंग बास्केट के लिए आपको हल्की मिट्टी ही बनानी चाहिए। प्लास्टिक उतना ज़्यादा अच्छा नहीं लगा फ्रेंड्स मुझे, वैसे तो रेट के हिसाब से गमले काफ़ी अच्छे हैं, ख़राब नहीं हैं, लेकिन ये प्लास्टिक जो है थोड़ी अलग, कड़ा वाली जो प्लास्टिक आती है ना, उस टाइप की प्लास्टिक है, डी प्लास्टिक जिसको कहते हैं। और ये प्लास्टिक उसी तरह के हैं और प्राइस के अकॉर्डिंग ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और परचेज़ जो मैंने किया है अच्छा है, बारह पीस का है, अलग-अलग कलर है, देखिए काफ़ी खूबसूरत कलर है, पीला, नीला, लाल, गुलाबी, ग्रीन, लाइट ग्रीन, बहुत अच्छे अच्छे कलर्स हैं। तो आप चाहें तो इसे मंगा सकते हैं और इसमें हैंगिंग जो है कोई भी प्लांट आप लगा सकते हैं, देखने में बहुत प्रिटी लगेंगे और बहुत खूबसूरत है। एक थोड़ा सा ऑरेंज टाइप का है, एक रेड है और एक थोड़ा ऑरेंज जैसा है। तो इस तरह के बास्केट्स में बहुत दिन से सोच रही थी, मेरे गार्डन में मैंने एक बार भी ऐसा बास्केट परचेज नहीं किया था और ऑनलाइन जो है मैंने फर्स्ट बार जो है गमले <laughs> मंगाए हैं। आमतौर पर मैं जो ऑफलाइन ही गमले खरीदती हूँ, लेकिन इस बार मैंने सोचा मैं भी ऑनलाइन मंगा कर देखती हूँ कि क्या एक्सपीरियंस होता है। तो एक्सपीरियंस तो यही है। और देखिए मैंने ये रेपर है उसका, और मैंने कितने का मंगाया है उसका बिल भी मैं आपको दिखा देती हूँ। ये सारे बारह के पीस मुझे पड़े हैं।
यहाँ पर देख रहे होंगे आप, तीन सौ तिरपन रुपये का पड़ा है मुझे। और बहुत तीन सौ तिरपन में मुझे नहीं लगता है कि कुछ दिक्कत है। ठीक है तीन सौ तिरपन में। प्लास्टिक बस फ्रेंड्स जो है मैं कहूँगी एकदम अच्छी प्लास्टिक नहीं है और ना ही एकदम बेकार प्लास्टिक है। अच्छी है, चल जाएगी, लेकिन यदि आप इसे धूप में रखेंगे ना तो मुझे लगता है ज़्यादा दिनों में ये जल्दी से टूट जाएगी। तो शेड एरिया में इसे आप रख सकते हैं, हैंगिंग बास्केट में तो अक्सर करके हम जो है शेड एरिया में लगाने वाले प्लांट ही लगाते हैं। जैसे कि देखिए इस जगह को मैं सजाने के लिए ये सारे बास्केट्स मैंने मंगाए हैं और आमतौर पे मैं ऐसे हैंगिंग बास्केट यहाँ पर लटकाती हूँ, तो उसी के लिए मैंने मंगाए हैं। तो यदि आपको भी अच्छे लगे तो आप मंगा सकते हैं फ्लिपकार्ट से, और मैंने फ्लिपकार्ट में ही मंगाया है। चलिए जो मैंने ऑफलाइन ख़रीदे हैं गमले वो भी दिखाती हूँ, मिट्टी के गमले। तो देखिए मैंने सारे गमले जो ख़रीदे हैं और उन सबको मैंने टेरिस पे ही रख दिया था और इस पर मैंने एक भी वीडियो भी नहीं बनाया था। और जितने गमले आए थे, चूँकि नीचे में जगह नहीं है तो मैं टेरिस पे रख दी थी और बारिश का पानी पड़ के देखिए इसमें काई भी जम गया है। तो कोई नहीं, मैं इसे जो है विंटर सीजन के लिए मैंने मंगवाया है कुछ खास प्लांट के लिए। तो इसे मैं अच्छे से वॉश करके जी इसमें मैं पेंट कर लूँगी। कुछ गमले में तो मैंने पेंट भी कर लिया था फ्रेंड्स। और ये जो मिट्टी के गम दिखा रही हूँ पॉट में छोटे छोटे से मटके, ये मुझे टेन टेन रुपीज़ के मिले हैं और काफ़ी अच्छे हैं टेन रुपीज़ में। और इस खास तौर पे ये सारे गमले मैंने तिल्दा से मंगाया है, तिल्दा नेवरा छत्तीसगढ़ भाटापारा के पास में है, वहाँ से मैंने इसे मंगाया है अपने गार्डन के लिए। और ये पॉट देखिए, ये ऐसी इसी तरह के पॉट मैंने पहले और भी मंगाए थे और उन्हें पेंट कर लिया है। कुछ प्लांट भी मैंने लगाए हैं, आप लोगों ने देखा होगा, बड़ा है, लगभग पाँच इंच का होगा, पाँच छः इंच का, छः इंच का तो होगा। और ये मुझे पड़ा था सिक्सटी रुपीज़ का एक पॉट पड़ा था और मैं लगभग पाँच छः लेकर आई थी। इस बार मुझे एक ही मिला है, एक नहीं तीन मिला है, दो में मैंने लगा दिए हैं प्लांट। और उससे थोड़ा छोटा सा लगभग तीन इंच का है, तीन चार इंच का ये वाला पॉट, और काफ़ी अच्छा, थोड़ा हेवी भी है और अच्छा मजबूत भी है। ये मुझे पड़ा है फोर्टी रुपीज़ का, चार इंच का होगा। और इसमें होल नहीं बने हैं, तो कुछ में मेरे बच्चों ने होल बना दिए हैं और कुछ में होल नहीं मैंने बनाए हैं, क्योंकि अभी मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है। टेरिस पे ही रखा है, लेकिन हाँ इन सबको मुझे दोबारा पेंट करना होगा विंटर सीजन में, क्योंकि मैंने विंटर के लिए ही इसे मंगाया है और कुछ खास प्लांट जो इंडोर प्लांट है उनके लिए मंगाया है। तो ये सारे पॉट आपको कैसे लगे ज़रूर बताइएगा। टेन रुपीज़ में छोटे छोटे से मिले हैं और फोर्टी और फिफ्टी में ये वाले गमले मिले हैं, जो काफ़ी अच्छे लगे मुझे। और मिट्टी के गमले तो वैसे बहुत अच्छे होते हैं, बस ये है फ्रेंड्स कि ये गिरने पे बहुत जल्दी टूट भी जाते हैं, लेकिन जो मैंने मंगाए हैं ना वो काफ़ी अच्छे मजबूत हैं, नहीं टूटेंगे गिरने से। तो इस तरह के मैंने पॉट परचेज़ किए हैं। और वीडियो में कुछ ने मुझसे पूछा था कि मिट्टी के पॉट कैसे मंगाए हैं आपने और कहाँ से मंगाए हैं, तो मैंने तिल्दा नेवरा से मंगाया है। रहती मैं बिलासपुर में हूँ और तिफरा यदुनंदन नगर में, लेकिन मैंने तिल्दा से मंगाया है। और, और जो एक, एक बुजुर्ग सी थी महिला जो बाज़ार में आई थी और वो गमले लेकर आई थी, तो उन्हीं से मैंने लिया था गमला। तो उन्होंने कहा था कि और भी गमले अगर आपको चाहिए तो मैं मंगवा दूंगी तिल्दा नेवरा से, तो वही मंगवाई है मेरे लिए। और कुछ आज मैंने और भी वर्क किए हैं, देखिए बहुत सारे गुलदाउदी के प्लांट और जो भी मैंने प्लांट अपने गार्डन में कटिंग से लगाए थे उन सारे को मैंने रिपोर्ट किया है। देखिए ये वाले ये वाले में ब्लू कलर के फ्लावर आते हैं फ्रेंड्स। मैं एक प्लांट नर्सरी से लेकर आई थी और लगभग छः सात प्लांट मैंने तैयार किए हैं। तो इस तरह के छोटे छोटे काम आज मैंने किए हैं। तो आशा करती हूँ आज का वीडियो आपको ज़रूर अच्छा लगा होगा। आज की वीडियो अगर अच्छी लगी तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। तो फिर मिलती हूँ फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.